जब रात के अंधेरे में पांच हजार परिवारों ने एक साथ खाली कर दिया था अपना बसा बसाया गाउं। कहानी राजस्थान के कुलधरा गाउं की है जो हम आपको इस वीडियो में सुनाएंगे। रहसे मई दिलचास पौरन सुनी कहानी शुरू होती है दो सो साल पहली। राजस्थान के पस्चमी हिस्से में बसाकुलधरा एक समरिक्द गाउं था। यहां पालीवाल ब्राम्मन रहते थे और सब कुछ ठीक चल रहा था। लेकिन एक रात ने सब कुछ बदल दिया। जो रियासत का अधिकारी था। उसकी नजर एक खुबसूरत लड़की पर पड़ी जो कुलधरा गाउं की थी। दिवान किसी भी कीमत पर उस लड़की को अपना बनाना चाहता था। इधर गाउं वालों ने दिवान की नियत को भाप लिया था। बात सिर्फ लड़की के सम्मान की ही नहीं गाउं के स्वाभी मान की भी थी। गाउं वालों ने एक बैठक बुलाई और पांच हजार परिवारों ने एक साथ फैसला लिया कि वो रात के अंधिरे में गाउं छोड़ देंगे। जाते जाते ब्रामणों ने कुलधरा को शुराब दे दिया कि ये गाउं कभी नहीं बसेगा और वाकई कुलधरा आज तक नहीं बसा। कुलधरा धीरे धीरे खंडर में तब्दील होता चला गया आसपास के गाउं तो फिर भी बसे लेकिन ये गाउं जैसे का तैसा पड़ा रहा। किससे ऐसे भी हैं कि यहां लोगों के रोने की आवाजे सुनाई देती हैं। आज भी कुलधरा की खाली सड़कें और वीरान घरों में उस समय का रहसे दबा है जिसकी खोज लोग आज भी करते हैं। पुल्धरा जहां इतिहास और रहसे मिलते हैं और हर कोना एक कहानी बया करता है इस रहसे मैं गाओं को अगर आप भी पास से देखना चाहते हैं तो पहुँच जाएं राजस्थान के जैसल मेर्जिले में पुल्धरा वहां से महज 17 किलोमीटर दूर है आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और देखते रहें लोकलिटी